नमस्कार, quick news प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं विरत दुबे। आज हम मना रहे हैं विश्व rabies दिवस। आइए जानते हैं इसके बारे में। विश्व rabies दिवस हर साल 28 september को Louis Pasteur की मृत्यु की वर्षगांठ पर मनाया जाता है, जिन्होंने अपने सहयोगियों के साथ पहली प्रभावी rabies vaccine विकसित की थी। rabies को दुनिया की सबसे घातक संक्रामक बीमारी में से एक समझा जाता है। विश्व rabies दिवस को मनाने की शुरुआत 2007 से की गई थी और इसको मनाने का उद्देश्य इसके बारे में लोगों के बीच जागरूकता पैदा करना है और दुनिया भर में रोकथाम और नियंत्रण के प्रयासों को बढ़ावा देना है। rabies एक वायरल बीमारी है जो मनुष्यों और अन्य स्तनधारियों में इंसेफेलाइटिस का कारण बनती है। rabies लाइसा वायरस के कारण होता है, जिसमें rabies वायरस और ऑस्ट्रेलियाई बैट लाइसा वायरस शामिल हैं। यह तब फैलती है जब कोई संक्रमित जानवर किसी इंसान या अन्य जानवरों को काटता या खरोंच मारता है। संक्रमित जानवर की लार भी rabies फैला सकती है। rabies में संक्रमित होने के बाद शुरुआती लक्षणों में बुखार और एक्सपोजर की जगह झुंझुनी शामिल होती है। बाद में लक्षणों में मितली, उल्टी, अनियंत्रित उत्तेजना, पानी का डर, शरीर के अंगों को हिलाने में असमर्थता, भ्रम और चेतना की हानि आदि शामिल हैं। एक बार लक्षण दिखाई देने पर अगर सही तरीके से उपचार न किया जाए तो मृत्यु की संभावना बढ़ जाती है। rabies के संक्रमण को रोकने में rabies vaccine और rabies इम्यूनोग्लोबुलिन प्रभावी होते हैं। rabies से दुनिया भर में प्रतिवर्ष लगभग उनसठ हजार मौतें होती हैं, जिनमें से लगभग 40% 15 वर्ष से कम उम्र के बच्चे होते हैं। rabies से होने वाली पंचानवे प्रतिशत से अधिक मानव मृत्यु अफ्रीका और एशिया में होती है।